सेवा सेवा जय सेवा जय पड़ापिन जय गुणवान अना प्रकाष लीलाबई नाम्वयराव सलामे नावा मन्दाना उमुदाय कोट इंदे के अमरती इंतुराट प्रेक जनाल ना इंदाथ ते सेवा मन्दव सेवा मन्दाई सेवा सेवा जय सेवा नेंड सैगोर गुणवाना ते मावा अवा गुणवाना भुईती ते नेंड गुणवाना ता बीरे महराणी दुर्गावती ना नेंड सुम्री नीटी अमोट मायने मायतारू नेंड नालू नूर सारूंनूर 460 सुम्री नीटी अमोट मायने मायतारू ते नेंड अना मावा गुणवाना तोर लेंगो मोतीरवन कंगाली ना कैदे लेकिताल उंदी महताता पुस्तेक गुणवाना का सांस्कृतिक इत्याज इगडाल मावा गुणवाना बिरे राणी दुर्गावती ना अईतियाहास लेकिताल मंदा तेना अटास्ते नेही अना मी परो वातोना मी करुम वातोना उंडे नेंड इद मान्दी वेताना काज क्यातोना ते सबसे मुन्ने अना गुणवाना सेवकाल बिरे दुर्गावती दल्पत साही मडविन तल्ला नवी किसी सेवा सेवा क्यातोना ते मावा बिरे दुर्गावती महरेनीना जिवनी वेहाना मुन्ने नाकुन युन लागिता कि जो संगरामशाही महराजाना बावनगड उंडे सत्तवन परगनाम मन्दा तेना मुन्ने भी इच्चक वाया लागा ते इदु जो गड़ामणलाता पोईपाठ है ते तेना युन अइत्यास है कि कि सुर्गड जो नांग गंड चिन्न वाले मत तोड गंड समुदायतोर सुलब चिया उईकाल तोर ते वर बतिकी तोर कि ओड़ा जो पोईपाठ राजनगर मता सुर्गड ते ते वर उतोड गड मनला इसी सन एकसो पच्चात तर तेना ते बतिकी आतू कि ओड़ा जो पीडी मत्ता इसी सन तीनसो चालिस वेरी हत्ता अने आगा सुलब सिया नांदयो भुर्दयो धुर्दयो यून मुन राजरत मत्तोर और बतिकी तोर कि ओड़ा जो राज्य पोईपाठ मत्ता ते मुन तुसां कितोरो अने नांदयो भुर्दयो अने धुर्दयो मुन राजरत सुलब सिया उइकाना अने बतिया कि नांदयो गण मनलाती मत्तोर अने नांदयो रत्नावली पोरोलता उंदी तुडि मत्ता ते अधेना मरमिंग स्यारगर्ड तोर जो जोदसिय मलावी मत्तोर रावेन निलकंटक पिट्टे गंचिन्न धारक ते ओणा मरी जो मत्तोर यदुराय मलाय सिंग ओन संगा ते इंदाना यून है कि मलावी जो पोईपाठ मन्दा तो ओणा सीड मान्याल राजाल जो मन्दोर वो यदुराय मलावी मन्दोर इस विशान 307 ठीक ते इवन ताके नाके ताके नाके इत मलावी कुट्मारते संग्रामशाई महराजा वातोर आने ओना जो 52 गड आने सत्तान परगाना गड मन्दा ते ओना राजपाठ सुराता इस विशान 1409 ठीक ते जो महराजा संग्रामशाई मत्तोर ते ओल सोता पुलस्य वंचिय उना पैचान सोता ता पैचान ते पुलस्य वंचिय इदू जो मन्दा इदू पुल तासी इदू गण चिन्न जो मन्दा ते ना गुंडी ते अर्था आयता निलकंट पिट्टिक पुल तासी तो इसी रावन पिट्टिक कहा गया है। ते यह है हो गया संगरमचा मढवी का अलप परिचे महाराजा का तो उनी की दो संतान थी संगरमचा महाराजा मढवी जी की एक तो था उनका पुत्र दलपच्छाई और दूसरा पुत्र था चंद्रशाई तो चंद्रशाई का मुरुत्तिक के बाद उनका जेश्ट पुत्र दलपच्छाई को इस गड़ा मनला की सत्ता मिल गई और उनको विरासत में यहाँ राजपाट मिला दलपच्छाई मढवी जी को और उनकी उम्रा करीबन 28 वर्स किती और दर्पच्छाई के याल गुंडी में हम अवाल कहते हैं उनका नाम पद्वामवती हैं और इसी के बाद जब वो इवाह हो गए तो उनका विवाह इसी सन 1540 में राट मोबा के चन्नेल गंड चिन धारक राजा शाली वाहन की कन्या दुर्गावती से हो तो गुंडी गंड समुदाई के रिती रिवाज के नुसार समुदाई व्यास्ता में यहां विया हुआ तो चन्नेल यहां एक गोत्र के याने गंड चिननक का नाम है जिसका आर्थ चन्नेल का आर्थ होता है घरगोश तो जो राट मोबा के जो थे राजा तो उनका यह गंड चिनन है तो दल्पच शाही बहुती सहित्यकला के प्रेमी थे उन्होंने सभी धर्मियों को राजा इश्रे दिया था तो इसके बाद क्या हुआ कि उनका जो शाषन था उन्होंने अक्षुन ने बनाने का प्रेयास किया लेकिन दुर्बाग्य से राजपट संबालने के साथ वर्ष बाद ही वे मुनुत्यू के आगोश में चेले गए और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारी दुर्बावती राणी पर आ गए और उनको एक पुत्र भी था उनका नाम था वीर नाराय और उसकी उम्रज सिर्फ पांच साल खी थी तो हमारी राणी दुर्बावती ने राज्य की बागडोर अपने हाथ में ली वह उस राज्य की सरक्षिका बनी वो बहुत ही प्रतापी थी उन्होंने उसके पुरुवए ही मतलब जंगल में जाना मतलब जो शाधी होने के पहले बहुत शूर वीरता से परिपको थी भागों से लड़ती थी शेरों से लड़ती थी वहाँ इसलिए हम ये कह रहे हैं कि उनके महरानी के जो भतीजे है चंद्र साही के पुत्र मदुकर साही ने मनला के पास एक मदुपूरी गाव बसाया तो नर्मदा टक पर यह ठाना है और ठाना में रानी के हाथ से उतर कर जमीन से मतला जमीन से उतर कर वहाँ शेर का शिकार कर रही और नर्षेर के साथ मादा शेरनी भी और यहाँ जो मुर्ती है मैं आपको बता दू यहाँ जो मुर्ती है मुर्ती के साथ नर्षेर के साथ मादा शेरनी भी है और यहाँ लगबग चार से वर्ष पुरानी है ऐसा हमें राणी दुर्गावती का इत्यास हमारे गुर्णवाना के एक बहुती अभ्यासकार रामबरसी अगरवाल के किताब से हमने यह देखा है तो यहाँ उले करना बहुत ज़रूर है तो राणी ने उसके राजकारबर में उसके राज्या पर कुछ छोटे मुटे आक्रमन भी हुए और उस आक्रमन को राणी ने बड़ी वीरता और श्यूर्यता के साथ भगा दिया उसके बाद राणी ने करीबन देखो पंदरा साल तक ये गोणाना मद्यभारत का जो गोणाना है पंदरा साल तक राजकी योणन है और अपने राजशाशन काल में राणी दुरगावती ने ताल बनाया जो जबलपूर में है और उस ताल को अभी भी राणी ताल कहा जाता है उन्होंने अपने राजशाश में कुरुशी व्योस्ता मजबुत करी कुवे जहां जा कुवे भी उन्होंने खुदवाए तालाब बनाये और अपने राजश में सभी को उन्होंने भी राजशाश दिया राणी ने ऐसी कर्तबगार शाशक महिला धरती पर और कहीं दिखाई नहीं देती इत्यास साक्षा है लेकिन इसी गोड़ाना पर बाय लोगों का आक्रमन हुआ और हमारे राणी ने अपने सूजबुच के साथ प्रतिकार किया उसको गुंडी में गुंवाना के इस इत्यास में तोड़ नहीं है अईसी हमारी राणी दुर्गावती जिसको गुंडी में बीरे कहा जाता है इनका इत्यास बहुती स्वर्णीम है राणी का जो इत्यास है गुंड़ाना में इस इत्यास में जैसा चाहिए वैसा उसका लेकन नहीं क्या रहा है लेकन बहुती अलप है लेकिन जिस जोर सोर के साथ हमारे गुंड़ाना में उनका जैजेकार होना चाहिए पूरे देश में होना चाहिए देश में नहीं विदेश में भी होना चे वह ऐसा नहीं हो रहा है यह बड़ी दुर्भाग की बात है राणी दुर्गावती की एक गाथा हम आपके सामने प्रस्तूत करने जा रहे हैं उस पर से यह सित्व होता है कि अमारी जो महराणी है वहाँ सभी गण समुदाय की राणी थी बहुती सुन्दर काव्या है जो हमने गुणवाना का सांस्कृतिक इत्यास के रचेता लेखाक लिंगो मुतिरवान कंगली जी का जो गरंते गुणवाना का सांस्कृतिक इत्यास में लिया है संदर्वा के लिए मैं आपके सामने प्रसुत करने जा रहा हूं चंदेला गुंदेला गंडोला के गोणवाना की रानी शिर्षक है गोणवाना की रानी चंदेला गुंदेला गंडोला के गोणवाना की रानी अमर रहे इस धर्तिमा सदातोर कहानी कट्चुरी वक्चुरी गनों की सारी नागवा कच्वा की पालनहारी गंडला सिंगोरा गडा के गोनवाना की रानी अमर रहे इस धर्ती मा सदा तोर कहनी ओ दाई सदा तोर कहनी पालो मुनलो सवरो की दाई कोरवा कोलो गंगो की माई विन्या मेखला नर्मदा के गोनवाना की रानी अमर रहे इस धर्ती मा सदा तोर कहनी ओ दाई सदा तोर कहनी गंगवारा हलो की शक्ती मुराट मुरिया खुंडो की भक्ती मुराट मुरिया खुंडो की भक्ती साता पेंग मेडी चोरागड के गोनवाना की रानी अमर रहे इस धर्ती मा सदा तोर कहनी ओ दाई सदा तोर कहनी मुगल सर्दार आसब की स्वारी तक्कर दियो जंगमा भारी खुप कटारी अमर भैके गोनवाना की रानी अमर रहे इस धर्ती मा सदा तोर कहनी ओ दाई सदा तोर कहनी उक्त बुंदिली गीत में गड मनला की महारानी दुर्गावती को गोनवाना की प्रजा जैसे चंदेल, बुंदेल, कच्चुरी, वक्चुरी, नाग, कच्च्वा, पंडू, मुन्ला, कोल, कोर्वा, गंग, गंड, गवरा, हल्वा, मुराट, मुरिया, कोन आदी समुदाय के गंड़ों की पालनहारी दाई शक्ति और परमशद्य शक्ति कहा जाता है और उसके अमर हुने की प्रातना की जाती है इस पसे यह स्पष्ट है की महारानी उक्त सभी समुदाय की रानी थी और वे सभी गोनवाना के गंड़ों थे गंड़ों थे जिसमें उनकी योशो गाथा का सार है तो देश्वासियों ऐसा महा परक्रम शोर्या गता रानी दुर्गाती मडावी ने की है और हमारा कहने का तात्वर यह है कि इतने बड़े समराट अकबर बाश्चा के साथ टक्रली एक हमारी गोनवाना की महा परक्रमी दाई ने तो बहुत जैसा जीस मात्रा में इसका प्रचार प्रसार होना चाहिए गोनवाना में विशाल का यह गोनवाना में इतियास कारों ने नहीं लिखा यह बहुत दुर्भागे की बात है हमारा गोनवाना का इतियास हमारी गोनवाना के जो बिराल है जैसे के हमारे शंकर्षार गुनाच्छा मड़ाई गड़ मनला के और उसी क्षेत्रक से वीर नारायन से मरकाम हमारे मावानाटे मावाराज तेलंगना के गोष्णासी भिमु कुम्रा दक्षिन गुनवाना के बाबुरा पुलिसुर सेडमा का आंद्र के रामो मरसकोला ऐसे बहुत सारे गुनवाना के वीर और विरंगने हैं उनका इतियास उजागर होना चाहिए उनसे हमें बहुत बड़ी उर्जा मिलती है शक्ति मिलती है प्रेरना मिलती है तो आज हम उनको सुम्रेन करते हैं चार सो साथ हुए है साल हो चुके है रानी की शहादत के चार सो साथ और मैं और एक छोटा सा जू उनका जो समर में रनांगन में जो साथ दिये रानी जिस हाती पर सवार होकर युद्ध की वो सर्वन हाती का भी हमाय उले करना चाहता हूँ आपको ग्यात होंगा सर्वन हाती ने भी रानी को रक्षा के लिए ढग दिया था और रानी की क्या क्या कितनी गाथा है बताओ आपको मेरे पास समय बहुत अलप है इतना मैं नहीं कर सकता कि उसने अपने आत्मोसर्ग किया अपनी कटार से पेट में खोप कर अपनी जिवा दे दी इतना ही नहीं तो उसको उन्हें पता था कि अगर मैं अभी तो मरने वाली हूँ यह तो नीचित है तो मेरी कलेवर का भी अपमान नहीं होना चाहिए इसलिए उन्होंने उनके जो सरक्षते उनको कर दिया कि मुझे जला दो मेरी क्या मिलेंगी सीव राथ मिलेंगी यह कलेवर नहीं मिलेगा ऐसी हमारी रानी दुर्गाती मडवी है विरांगणा गुनवाना की और उन्होंने गुनी रिती विवाज को उन्होंने जिन्दा रखा वो पुत्र वदू नहीं थी खूल वदी थी गुनवाना की खूल वदू थी जो हमारी जंवर रायतार ने कुटमारता पुढीयार यह जो नेंग दस्तूर है हमें प्रदान किये है वो उन्होंने रानी दुर्गाती मड़ई ने निभाई ऐसे गुर्णाना की विरांगना को हम गुर्णाना के दाइदव सेवा सेवा करते हैं और उनकी गाथा हम पिड़ी दर पिड़ी गाते रहेंगे गाकर हमारा जो गोरोशाली गुनवाना है वेबोशाली गुनवाना है शक्तिशाली गुनवाना है हमारा जो आप देख रहे हैं चित्र में और ये गुनवाना का संस्रुजिक इत्यास में भी हाती पेशवार शेर है एनिपुरो सुडुम यानि जो हमारा गुर्णवाना का ये राजचिन्न है ये कहता है कि ये गुर्णवाना के गंड़ीओ अपनी पोवपाट पर अपने शोरिय से अपने बल बुद्धी से अपनी विवेक से अपनी नयाई से आप राज करो ये हमारा गुर्णवाना का राजचिन्न है अमर है तो आज के 460 जो सुम्री नेटी है हम कोटी कोटी अमोट तला नवे किसी हेतु किसी मावा वीरे गुर्णवाना दाई दुर्गाती अमोट हेत क्यातरों सुम्री क्यातरों सेवा सेवा जय सेवा जय गुर्णवाना जय पर्शापेना झाल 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 झाल